Hello student, welcome to our new video. आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा 10वीं का जो त्रैमासिक परीक्षा का विज्ञान विषय का पेपर होने वाला है, उसका प्रश्न पत्र के प्रश्न यहाँ पे हम आपको कंप्लीट कराने वाले हैं। बिल्कुल आपके जो कुल प्रश्न होने वाले हैं पेपर में वो बाईस होने वाले हैं। इसके लिए आपको समय मिलने वाला है तीन घंटे का। आपको पता ही होगा कि आपका जो पूर्णांक है वो पचहत्तर अंक का रहने वाला है। तो यहाँ से हम आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे आपको सभी निर्देश पढ़ लेने हैं, सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। एक से चार तक जो है आपके वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न हैं, जो कि कुल तीस अंक के आपसे पूछे जा रहे हैं। प्रत्येक प्रश्न पर यहाँ पे आपको एक अंक निर्धारित किया गया है। शुद्ध जल का पीएच मान होता है तो वो सात होता है। यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा सात, शुद्ध जल का पीएच मान। तो सभी के क्वेश्चन के आंसर आपको याद कर लेने हैं। यहाँ पे आपको इसका देख लें, शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। चाकू द्वारा आसानी से काटी जा सकती है, वह कौन सी धातु है जो चाकू से आसानी से काटी जा सकती है? तो वो सोडियम यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका। इसके बाद आपका है कीट भक्षी पौधा है, तो यहाँ पे आपको आंसर देख लेना है, कीट भक्षी पौधा है। तो इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे, पादप में जाइलम उत्तरदायी है तो जल के वहन के लिए। फ्लोएम का पूछा जाए तो वो भोजन के वहन के लिए यानी कि फूड के वहन के लिए। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान जो होता है उसे हम सिनेप्स कहते हैं। पांचवे का जो बी वाला इसका सही हो जाएगा सिनेप्स या अंतर्बलन इसे हिंदी में कह सकते हैं हम। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है तो वो डायप्टर हो जाएगा आपका। इसका आंसर याद जरूर रखेंगे, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र आपसे पूछ रहा है C O C L two three two है ना, तो इसका आंसर हो जाएगा। अधिकांशतः धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं। पलकों का झपकना खालिस्तान क्रिया है, प्रतिवर्ती क्रिया यहाँ पे आंसर हो जाएगा। खालिस्तान दर्पण की फोकस दूरी अनंत होती है, तो इसका आंसर आप देख लेंगे। एक अश्व शक्ति बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है आपका। यहाँ पे आपको अगला है अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना खालिस्तान कहलाता है यहाँ पे, तो उसे उत्सर्जन कहते हैं हम। आगे आपकी सही जोड़ियाँ आ जाती हैं। इसमें आप देखेंगे चींटी का डंक, तो चींटी के डंक में मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो सूत्र है आपका C S O four in two into H two O है ना, तो ये आपका हो जाएगा। द्रव अवस्था की धातु है वो एच जी यानी कि मरकरी पारा। रेगिस्तान की मरीचिका, तारों का टिमटिमाना और गलफड़ों द्वारा श्वसन जो है वो मछली में होता है। रेगिस्तान की मरीचिका, तारों का टिमटिमाना जो है वो वायुमंडलीय पूर्ण अप आंतरिक, इन दोनों में थोड़ा देख लेंगे आप, इन दोनों के जो भी आपके आंसर आप याद कर लेंगे, है ना। इसके बाद हम सत्य असत्य देख लेते हैं। अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। मरकरी के अतिरिक्त अन्य सभी धातुएं ठोस हैं।
मनुष्य में सामान्य रक्तदाब एक सौ अस्सी बटे हंड्रेड एम एम एच जी होता है। भूख का केंद्र पश्च मस्तिष्क होता है। वाहनों के पश्च दृश्य उत्तल दर्पण के बने होते हैं। तारों का टिमटिमाना परावर्तन क्रिया का परिणाम है। अगला आपका ये क्वेश्चन हो जाता है, एक शब्द या वाक्य में आपसे उत्तर पूछ रहा है। छह बिल्कुल आपके इसके अंक कंप्लीट होने वाले हैं। प्रकाश का किसी सतह से टकराकर उसी माध्यम में वापस लौटना क्या कहलाता है? आंसर आपको पूछ पूरा दे रहा है, लेकिन आपको केवल ये बताना उसे क्या कहते हैं ना। सरल सूक्ष्मदर्शी में कौन सा लेंस उपयोग में लाया जाता है? वस्तुओं को हम किस की उपस्थिति में देख सकते हैं? तो प्रकाश की उपस्थिति में। यूरिया का निर्माण शरीर में कहाँ होता है? वृक्क में होता है। सर्वाधिक कठोर एवं रणनीतिक धातु कौन सी है? एटीपी का पूरा नाम एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, आप याद रखेंगे। ये आपका क्वेश्चन आपको बिल्कुल मिलने वाला है। वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? दो अंकीय क्वेश्चन आपका है। वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों करते हैं? यहाँ पे अगला है आपका श्वसन ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहा जाता है? जिप्सम क्या है? जिप्सम क्या है? ये सौ डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है तो क्या होता है? उदासीनीकरण अभिक्रिया के दो उदाहरण दीजिए। क्या उदासीनीकरण किसे कहते हैं, ये भी आप याद करेंगे। इसके बाद आपका पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है, हैं? इसके बारे में आप समीकरण भी याद कर लेंगे। मनुष्य में के पाचन में, मनुष्य के पाचन में लार की क्या भूमिका है, यानी कि भोजन के पाचन में लार की क्या भूमिका है, ये आपका दो अंकी क्वेश्चन, आप इसे जरूर याद कर लेंगे। इसके बाद है रुधिर के दो कार्य लिखिए। आपको रक्त के कार्य लिखना है, रक्त एक संयोजी ऊतक है, इसके आपको कार्य लिखना है। धर्म धमनी और शिरा में अंतर लिखना है, दो अंकीय क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर क्यों कहा जाता है? Very very most important question है ये आपका, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर क्यों कहते हैं, पावर हाउस क्यों कहते हैं, या बिजली घर क्यों कहते हैं, इसे आप जरूर याद कर लेंगे। जाइलम और फ्लोएम में अंतर, जाइलम और फ्लोएम में अंतर ये आपके क्वेश्चन नंबर नाइन के अथवा में है। तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र बनाइए, मानव हृदय का नामांकित चित्र, प्रकाश के परावर्तन के नियम, अवतल दर्पण के दो अनुप्रयोग लिखिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, तारे क्यों टिमटिमाते हैं, वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं, ये जरूर याद कर लेंगे आप सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। यहाँ पे है आपको माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का बिजली घर क्यों कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका इसके बाद विकृत गंधिता किसे कहते हैं, रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है, अम्ल और क्षार में अंतर लिखिए।
अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन क्यों नहीं करता? रक्त और लसिका में अंतर लिखिए। ऊतक की परिभाषा लिखिए। पादप हार्मोन ऑक्सिन के कार्य लिखिए। पादप हार्मोन जिब्रेलिन के कार्य लिखिए। लेंस किसे कहते हैं? उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए जिसकी क्षमता यहाँ पे आपको दे रहा है minus two point zero dioptre. मानव उत्सर्जन का नामांकित चित्र बनाइए। आयोडीन युक्त नमक उपयोग करने की सलाह क्यों दी जाती है? दूरदृष्टि दोष क्या है? अभिसारी और अपसारी लेंस में अंतर। वॉशिंग सोडा और बेकिंग सोडे में आपको यहाँ पे अंतर बताना है, दो दो यहाँ पे उनके उपयोग लिखने हैं, उपयोग बताने हैं ना। प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे कहते हैं? इसके बाद आगे है, इसको आर्द्ररोधी बर्तन में रखना चाहिए, क्यों रखना चाहिए, है ना। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर बाईस है, मानव मस्तिष्क का नामांकित चित्र बनाइए। मस्तिष्क के विभिन्न भागों का को नाम लिखिए एवं उनके कार्य लिखिए। चार अंक के क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछ रहा है, मानव मस्तिष्क का नामांकित चित्र आपको यहाँ पे दर्शाना है। तो यहाँ तक आपके सभी क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं, पूरा प्रश्न पत्र यहाँ तक कंप्लीट हो जाता है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.